हाय फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये almari कितनी गंदी है। कुछ टिप्स द्वारा आप एकदम नई जैसे almari चमका सकते हैं। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। आप देख सकते हैं ये लोहे की almari है, गोदरेज की, एकदम गंदी हो चुकी है। जब हम बार बार इसे खोलते बंद करते हैं तो यह हैंडल के पास गंदी हो जाती है, वहाँ ज़्यादा गंदा हो जाता है, दाग धब्बे पड़ जाते हैं। मैं आपको ऐसी टिप्स बताने वाली हूँ कि घर के सामान से ही almari को आप साफ़ कर सकते हैं कुछ ही मिनटों में। मेहनत भी ज़्यादा नहीं लगेगी और सामान भी घर से ही मिल जाएगा, आपको बाहर से कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा महंगा महंगा क्लीनर। चलिए मैं बताती हूँ क्लीनर कैसे बनाना है। देखिए, मैंने एक बॉल लिया है और इसमें थोड़ा सा वाइट विनेगर लिया है। वाइट विनेगर एक चम्मच है और एक चम्मच डिटर्जेंट। अगर आपके पास वाइट विनेगर ना हो तो आप इसकी जगह आधा नींबू भी डाल सकते हैं। वाइट विनेगर मतलब सफ़ेद सिरका, वह डाल दीजिए या नींबू का रस डाल सकते हैं। आधा नींबू आप डाल सकते हैं, डिटर्जेंट डाल दीजिए। यह तैयार हो गया। थोड़ा सा इसमें सिर्फ पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। देखिए यह तैयार हो चुका है। इसी से almari साफ करेंगे और बहुत ही आसानी से almari एकदम चमक जाती है। चलिए almari की तरफ चलते हैं। आप देख सकते हैं कितनी गंदी almari है। इसे इस तरह से कॉटन के कपड़े में डिप कर लेना है क्लीनर को। जो मैंने बनाया है क्लीनर, उसे कॉटन के कपड़े में डिप करके इस तरह से पहले पोंछ लेना है कि जो सारी गंदगी इसमें आ जाए कपड़े में। देखिए जैसे जैसे रगड़ रहे हैं वैसे वैसे यह साफ होने लगता है। आप खुद ही देख सकते हैं जहाँ जहाँ गंदा है। आप हल्का सा ही क्लीनर लगाएंगे और हल्के हाथ से रगड़ देंगे तो बहुत ही आसानी से यह छूट जाता है। मैंने पहले भी लोहे की almari यानी गोदरेज की almari पे वीडियो डाला था, आपने बहुत ही पसंद किया, उसके लिए बहुत बहुत thanks. आपने कमेंट किया मैम एक बार और वीडियो डालिए दूसरी टिप्स पे। मैं आपके लिए फिर से दूसरी टिप्स लेके आई हूँ, लोहे की almari कैसे साफ़ करें यानी गोदरेज की almari कैसे साफ़ करें। आपको ज़रा सा भी पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपके लिए इसी तरह नई नई टिप्स लाती रहूं और आपका काम बनाए आसान। जब हम कुछ टिप्स द्वारा काम करते हैं तो काम हो जाता है आसान और समय और पैसे दोनों बचते हैं, इसलिए मैं आपके लिए नई नई हमेशा टिप्स लाती रहती हूँ। आप देख सकते हैं यह कॉटन का कपड़ा है, इससे एक बार और रगड़ देंगे ताकि almari चमक जाए। देखिए सूखा ही है कॉटन का कपड़ा, इसी तरह पोंछ दिया मैंने। जो क्लीनर था गंदगी सब इस कपड़े में आ गई। अब मैंने टॉवेल लिया है, हल्का इसको भिगो लिया है, हल्का सा ही भिगोना है, ज़्यादा नहीं भिगोना है। और इससे मैं पोंछ दे रही हूँ, इससे almari एकदम साफ हो गई है। अब लेते हैं थोड़ा सा नारियल का तेल, क्योंकि almari लोहे की है उसमें जंग बिल्कुल ना लगे, इसलिए।
अब इसे नारियल के तेल से साफ़ करेंगे। नारियल के तेल से पोंछने से शाइनिंग अच्छी आ जाती है। कॉटन के कपड़े में मैंने थोड़ा सा नारियल का तेल लगा लिया है। इससे पोंछने पे पॉलिश भी हो जाएगी, almari चमकने भी लगेगी और लोहे की almari में जंक वगैरह नहीं लगेगा। बहुत ही कमाल की टिप्स है, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। आप देख सकते हैं मैंने पूरी almari में ऑयल लगा दिया है, इससे धूल मिट्टी भी नहीं चिपकेगी। आप देख सकते हैं एकदम चमक चुकी almari. कुछ टिप्स द्वारा आप देख सकते हैं almari एकदम चमक चुकी है। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो अपने फैमिली दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएं ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। मेरे चैनल पर वेज नॉन वेज दोनों रेसिपी है खाने की और सफाई पे अनेक वीडियो है। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। बाय।